I welcome you all my dear students. आज की स्टोरी है Krishna's arrival in Gokul. Krishna's means Krishna का, अराइवल यानी कि आगमन, कहां पर, इन यानी कि में, गोकुल एक जगह है, गोकुल गांव है। तो कृष्ण का आगमन कहां पर होता है, गोकुल में। उनका जन्म कहीं और होता है, मथुरा में होता है, लेकिन उन्हें गोकुल लाया जाता है उनके पिताजी के द्वारा। तो कैसे लाया जाता है, कैसी जर्नी होती है, वो यहाँ पर एक्सप्लेन किया जाएगा स्टोरी में, ठीक है। और काफ़ी काफ़ी सारे न्यू वर्ड्स आप सीखेंगे, ठीक है। इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेशन करने वाले, अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद हम करने वाले हर एक चीज़ का, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। देवकी, कृष्ण भगवान की माता का नाम था देवकी और पिता का नाम था वसुदेव। तो यहाँ पर क्या लिखा है, देवकी इज मतलब देवकी की, एट्थ यानी कि आठवीं, चाइल्ड संतान, वॉज बॉर्न। क्या मतलब है, वॉज के बाद बियर की थर्ड फॉर्म है ये बॉर्न, है ना। इसका मतलब होता है जन्म देना या जन्म लेना, वो वाला वाली बात है, ठीक है। देखो वॉज बॉर्न पैसिव वॉइस, इसका मतलब होता है संतान को जन्म दिया गया था। Devki's eighth child was born मतलब देवकी की आठवीं संतान को जन्म दिया गया था या उसका जन्म हुआ था, ये वाला सेंस है। जब भी किसी के जन्म की बात की जाती है तो पैसिव वॉइस में ही लिखते हैं, क्योंकि जन्म दिया जाता है। जैसे मैं बोलूं मेरा जन्म सन 2000 में हुआ था, ऐसा मुझे बोलना है, तो ऐसा बोलूंगा मैं आई वॉज बॉर्न, पैसिव में ही लिखूंगा। मेरा जन्म हुआ था का मतलब है मुझे जन्म दिया गया था, आई वॉज बॉर्न इन 2000, मतलब 2000 में, ठीक है। इस टाइप से पैसिव में ही चलता है, बॉर्न वर्ब हमेशा पैसिव में आती है, ये चीज ध्यान में रखना। तो देवकी इज एट्थ चाइल्ड, देवकी की आठवीं संतान, वॉज बॉर्न मतलब उसको जन्म दिया गया था या उसका जन्म हुआ था कब, एट मिडनाइट, आधी रात को, है ना। मिडनाइट के साथ एट लगाते हैं हम, एट मिडनाइट आधी रात को हुआ था। और उस समय का देखो कैसा एटमॉस्फेयर था वो बता रहा है। The winds blew angrily, the winds हवाएं, ब्लो का मतलब होता है हवाओं का चलना, बी एल ओ डब्ल्यू, उसकी पास फॉर्म है ब्लू मतलब चली, कैसी चली या कैसी चल रही थी, एंग्रीली मतलब क्रोधपूर्ण, मतलब बहुत तेज हवाएं चल रही थी। देयर वॉज थंडर, थंडर का मतलब क्या है, देयर वॉज थंडर मतलब बादलों का गरजने को बोलते हैं थंडर, थंडर गड़गड़ाना, गड़गड़ाहट, ठीक है, ठीक है। देयर वॉज थंडर मतलब बादलों की गर्जना थी, वॉज मतलब थी, लाइटनिंग मतलब बिजली का चमकना भी था, एंड और वेरी हैवी रेन्स बहुत भारी बारिश। देयर वॉज मतलब थी, क्या क्या चीजें थी, थंडर बादलों का गरजना, लाइटनिंग बिजली का चमकना, एंड वेरी हैवी रेन्स और बहुत बा-, भारी बारिश हो रही थी उस समय जब उनका जन्म, जन्म हुआ था। तो इस टाइप का एटमॉस्फेयर था, वातावरण था। देन और फिर क्या हुआ, द प्रिजन मतलब जेल, जो जेल थे, was filled, the prison was filled, was मतलब था, फिल्ड यानी भरा हुआ या भर गया था।
जो जेल था, जिस जेल के अंदर भगवान का जन्म हुआ था प्रिजन में, वो भर गया था विद यानी से, किससे? अ डेजलिंग लाइट। डेजलिंग मतलब चकाचौंध कर देने वाला, बहुत तेज रोशनी वाला, है ना। एक डेजलिंग लाइट से, एक तेज रोशनी वाले, एक चकाचौंध कर देने वाले रोशनी से, लाइट से वो क्या भर गया था? जेल भर गया था बिल्कुल। वहां पर बहुत सारा लाइट आ गया था, एक रोशनी आ गई थी, ठीक है। और फिर क्या हुआ उस रोशनी में से? अ डिवाइन वॉइस, एक दिव्य, डिवाइन मतलब दिव्य, अद्भुत, अनोखी, है ना, वॉइस यानी आवाज ने, एक अनोखी आवाज ने, एक दिव्य आवाज ने क्या किया? एड्रेस्ड मतलब संबोधित किया। देखो A double D R E double S, address भी पढ़ते हैं इसको और एड्रेस भी पढ़ते हैं। देखो एड्रेस का मतलब होता है पता, देखो इतना पढ़ोगे तो एड्रेस मतलब पता किसी का, वो नाउन होता है। और इसका, इसका मतलब एक वर्ब भी होता है जिसका मतलब होता है संबोधित करना, तब इसको एड्रेस नहीं एड्रेस पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? एड्रेस। स्पेलिंग वही है, इसी की पास्ट फॉर्म है, ईडी लग गया तो एड्रेस्ड। क्या पढ़ोगे? एड्रेस्ड। एक दिव्य आवाज ने क्या किया? एड्रेस मतलब संबोधित किया, कहा, किससे कहा? वसुदेव से। भगवान वसुदेव जो है कृष्ण भगवान के पिता, उनसे कहा। क्या कहा? देखो यहां से लेके यहां तक एक आकाशवाणी होती है ना, वैसे ही वहां पर हुआ। एक दिव्य आवाज ने संबोधित किया भगवान वसुदेव को, मतलब एक आकाशवाणी हुई। क्या कहा? Take this baby boy. Take मतलब ले जाओ, दिस बेबी बॉय मतलब इस बच्चे को। बेबी बॉय क्यों बोला है? क्योंकि लड़का है वो बच्चा, इस बच्चे को ले जाओ। अक्रॉस द यमुना मतलब अक्रॉस यानी के पार, किसके पार? द यमुना, यमुना नदी के पार ले जाओ। और कहाँ ले जाओ यमुना नदी के पार? देखो कहीं भी ले जाते हैं तो टू लगा के लिखते हैं ना, टू गोकुल मतलब गोकुल ले जाओ। यमुना नदी के पार जो गोकुल करके गांव है वहां ले जाओ, ऐसा उस आवाज, उस दिव्य आवाज, डिवाइन वॉइस ने बोला। और फिर क्या हुआ आगे, क्या कह रही वो आवाज? देखो यहां तक कह रही ना बात। और क्या कर दो फिर? एक्सचेंज योर सन, बदल दो मतलब अदला बदली कर दो। किसकी? योर सन, अपने पुत्र को बदल दो। विद मतलब से, किससे अदला बदली कर दो? With your friend Nanda's newborn daughter. Your friend, किससे अदला बदली करना है? विद लगा के लिखेंगे योर फ्रेंड, तुम्हारे जो दोस्त है ना, नंदाज मतलब नंद की, डॉटर यानी नव, न्यूबॉर्न डॉटर मतलब नवजात पुत्री, जो इनके जो पुत्र मतलब दोस्त थे, फ्रेंड थे वसुदेव जी के, उनका नाम था नंद। तो उनकी भी बेटी का जन्म होता है, डॉटर का जन्म होता है उस दिन। तो क्या कह दी आकाशवाणी? एक्सचेंज योर सन, अपने पुत्र को बदल दो, with your friend Nanda's dot newborn daughter, अपने दोस्त नंद की नवजात पुत्री, अभी अभी जो जन्म लिया उसको बोलते हैं न्यूबॉर्न, है ना, उसकी पुत्री से अदला बदली कर दो। एंड रिटर्न एट वंस, और वापस आ जाओ। एट वंस मतलब तुरंत, और तुरंत वापस आ जाओ, ऐसा उस आकाशवाणी ने कहा, उस डिवाइन वॉइस ने ऐसा कहा। क्या कहा देखो एक बार फिर से, take this baby boy across the Yamuna to Gokul लेके जाओ इस बेबी बॉय को, इस बच्चे को अक्रॉस द यमुना, यमुना, यमुना के पार, कहाँ पर, टू लगा के लिखेंगे गो, गोकुल लेके जाओ। एक्सचेंज योर सन, बदल दो अपने पुत्र को, है ना, इस कृष्ण भगवान को बदल दो। With your friend Nanda's newborn daughter, तुम्हारा जो दोस्त है नंद की नवजात पुत्री के साथ अदला बदली कर दो। एंड रिटर्न एट वंस, और वापस आ जाओ। एट वंस मीन्स तुरंत, ठीक है। ऐसा आकाशवाणी ने बोला, लेकिन वो तो जेल में थे। लेकिन फिर कुछ चमत्कार होता है, देखो क्या होता है। द प्रिजन लॉक्स, जेल के जो ताले थे, ब्रोक ओपन। देखो break open, B R E A K, break open का मतलब होता है अचानक टूट जाना, निकल जाना, खुल जाना। उसी की पास्ट फॉर्म है ब्रेक की पास्ट फॉर्म ब्रोक ओपन, मतलब टूट गए। जो जेल के ताले थे वो टूट गए। एंड द गार्ड्स, और जो पहरेदार थे, जो गार्ड्स लोग थे, फेल इनटू, देखो फॉल इनटू के बा की पास्ट फॉर्म है फेल इनटू। फेल इनटू का मतलब होता है पड़ गए। किस में पड़ गए? A deep slumber, slumber, slumber का मतलब होता है नींद, गहरी नींद को बोलते हैं स्लम्बर। एक गहरी निद्रा में पड़ गए, उन्हें नींद आ गई गार्ड्स को। Fell into a deep slumber मतलब एक गहरी नींद में वो पड़ गए, उन्हें नींद लग गई। फिर क्या हुआ, ताले भी टूट गए, गार्ड्स को नींद भी आ गई, है ना, जेल खुल गए। फिर क्या हुआ, जो वसुदेव थे कृष्ण भगवान के पिताजी, वसुदेव लेफ्ट, वो निकल गए। Leave, L E A V E, leave की पास्ट फॉर्म है लेफ्ट, वो निकल गए। विद मतलब के साथ, किसके साथ? With his newborn son, अपने नवजात पुत्र के साथ, अभी अभी जो जन्म है उस पुत्र के साथ। एट वंस मतलब तुरंत निकल गए। द रिवर यमुना, देखो मौसम कैसा था, बहुत ज्यादा बारिश आ रही थी, तो यमुना नदी में भी बाढ़ आ गई थी, बहुत ज्यादा पानी बह रहा था, है ना। लेकिन जैसे ये निकले तो क्या हुआ, द रिवर यमुना, ये जो नदी थी Yamuna, which was in a fierce state, जो थी इन अ फियर्स मतलब, इन मतलब में अ, एक फियर्स यानी उग्र, स्टेट मतलब अवस्था, जो कि एक उग्र अवस्था में थी, एकदम उफान में थी, वो क्या हो गई यमुना, क्या हो गई, काम्ड डाउन मतलब शांत हो गई। काम डाउन की पास्ट फॉर्म है calmed down, C A L M calm में ई डी लग गया तो काम्ड हो गया, है ना, काम डाउन, वो क्या हो गई, शांत हो गई। एंड पार्टेड, और बढ़ गई, टू मेक वे, रास्ता बनानी होती, टू मेक मतलब बनानी होती रास्ता, जैसे पानी जो था वो हट गया वहां से, पार्टेड का मतलब वही है, वो बढ़ गई नदी दो हिस्सों में। टू मेक बनाने के लिए क्या, वे या रास्ता बनाने के लिए वो बढ़ गई। व्हेन जब, कब, व्हेन जब, वसुदेव रीच्ड, रीच्ड जब वासुदेव जी पहुंचे, रीच की पास्ट में रीच्ड पहुंचे, कहां पहुंचे, इट्स बैंक्स, इसके किनारे, उस नदी के किनारे जैसी भगवान वसुदेव पहुंचे अपने पुत्र नन्हे कृष्ण भगवान को लेकर, तो क्या हो गया भाई, द रिवर यमुना, ये जो नदी थी यमुना नाम की, which was in a fierce state, जो कि एक उग्र अवस्था में थी, काम्ड डाउन, वो शांत हो गई, and parted to make way, और बढ़ गई रास्ता बनाने के लिए, when Vasudev reached its banks, जब भगवान वसुदेव पहुंचे इसके किनारे में, नदी के किनारे को बैंक बोलते हैं।
द डिवोटी, डिवोटी मतलब भक्त, ऑफ लॉर्ड विष्णु मतलब भगवान विष्णु के जो भक्त थे, कौन है वो? द ग्रेट शेषनाग हिमसेल्फ, महान शेषनाग खुद, खुद महान शेषनाग जो है, जो कि डिवोटी है, भक्त है किसके? लॉर्ड विष्णु के। उन्होंने क्या किया? एक्सटेंडेड, उन्होंने फैलाया। क्या फैलाया? हिज हुड, अपना फन फैलाया, हुड किसके जैसे? लाइक मतलब के जैसे, लाइक अ कैनोपी, एक मंडप के जैसे, एक छोटी सी छत के जैसे, जिसको कैनोपी बोलते हैं, मंडप कहते हैं, मंडप के जैसे अपने फन को फैलाया। किसके ऊपर? Over the new born child. Over मतलब के ऊपर, किसके ऊपर? द न्यू बॉर्न, उस नवजात, बॉर्न मतलब शिशु, चाइल्ड मतलब शिशु के ऊपर, उस नवजात शिशु के ऊपर उसको पानी, बारिश हो रही थी ना, बारिश से बचाने के लिए क्या किया है, जो भक्त है, devotee of Lord Vishnu, the great Sheshnag himself, Sheshnag himself, जो शेषनाग है खुद, महान शेषनाग, वो खुद, उन्होंने क्या किया? एक्सटेंड किया अपने फन को एक मंडप के जैसे over the newborn child, उस छोटे से नवजात शिशु के ऊपर फैलाया। इस तरह फिर क्या हुआ? ही क्रॉस्ड, ही किसको बोला? वसुदेव को, कृष्ण भगवान के पिताजी को। ही क्रॉस्ड, उन्होंने क्या किया? पार की। किसको पार की? द यमुना, यमुना नदी को पार किए। ये देखो यमुना एक नदी का नाम है ना, तो नदियों के नाम के पहले आर्टिकल द लगता है, द यमुना, द गंगा, है ना, द कावेरी, इस टाइप से, द नर्मदा, ऐसे करके ना, ये फेमस नदियां हैं। तो उन्होंने क्रॉस किया द यमुना, यमुना नदी को, होल्डिंग मतलब धारण करते हुए, करते हुए या पकड़ते हुए, पकड़े हुए, हम्म? किसको होल्ड करते हुए? हिज चाइल्ड, अपने बच्चे को, अबव हिज हेड, अबव यानी ऊपर, किसके ऊपर? हिज हेड, अपने सर के ऊपर धारण करते हुए उन्होंने क्या किया? यमुना नदी को क्रॉस किया वसुदेव जी ने। एंड क्विकली रिटर्न, और तुरंत, रिटर्न मतलब सॉरी क्विकली एंटर्ड, और प्रवेश किया। कहां प्रवेश किया? द विलेज ऑफ गोकुल, गोकुल के गांव में, गोकुल नाम के गांव में प्रवेश किया। तो जब भी आप कहीं एंटर करते हैं ना, ई एन टी ई आर है ना, E N T E R enter, तो एंटर के साथ आपको इन नहीं लगाना है। कहाँ प्रवेश किया तो मे के लिए आप इन मत लगाना है, है ना। एंटर की पास्ट फॉर्म है एंटर्ड, है ना। तो जहां भी आप प्रवेश करते हैं तो डायरेक्ट लिख देना है। जैसे वो मेरे कमरे में प्रवेश किया तो मैं कैसे बोलूंगा? ही एंटर्ड माय रूम, ऐसा नहीं बोलूंगा ही एंटर्ड इन माय रूम, नहीं, ये ट्रांजिटिव वर्ब है, इसके बाद आपको प्रेपोजिशन नहीं लगाना है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लगाना है जहां आपने एंटर किया। ठीक है, ओके ओके। तो कैसी लगी स्टोरी मुझे कमेंट करके बताना। आप खुद से एक बार और रीड कीजिए ताकि जो काफ़ी सारे न्यू न्यू वर्ड्स आपको सीखने को मिलेंगे, है ना। जैसे लाइटनिंग हो गया, थंडर हो गया, या डेजलिंग वो एक वर्ड है नया सा, है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं डिवाइन, एड्रेस। देखो मैंने इसका क्या मीनिंग बताया, देखो एड्रेस का मतलब होता है पता किसी का, A double D R E double S address. और किसी को संबोधित करते तो एड्रेस नहीं, एड्रेस पढ़ते हैं उसको, एड्रेस्ड, एड्रेस्ड पास्ट फॉर्म हो गया ना, संबोधित करना। तो ये भी एक चीज़ है। काफ़ी सारे वर्ड आप यहाँ पर सीखते हैं। यमुना के पार, अक्रॉस द रिवर, तो आप पढ़-, पढ़िए। किसी को अदला बदली करते हैं तो एक्सचेंज समवन विद समथिंग, इस टाइप से। तो जितना आप रीड करेंगे उतना ज़्यादा आप सीखते चले जाएंगे, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आती तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इन वीडियोस को शेयर करना उन सभी के साथ जो इंग्लिश सीखना चाहते हैं। Thank you very much my dear student.